जय हिंद प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? जैसा कि आपको सभी को पता है कि दो महीने के बाद में NDA का exam होने जा रहा है, तो आप लोग की तैयारी कैसे चल रही है? सब लोग बढ़िया से तैयारी कर रहे हैं ना? तो मैं आज आपको कुछ चीज़ बताना चाहती हूँ कि NDA के exam की प्रिपरेशन आपको किस तरह से करनी है और NDA के exam में जिस पोर्शन को आप सबसे ज़्यादा छोड़ देते हैं, जिस पोर्शन को अवॉइड करते हैं, उसी पोर्शन के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। जी, आपने सही समझा है, मैं बात करने जा रही हूँ Biology subject की। Biology subject जिसको आप हमेशा अवॉइड करते हैं, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको अच्छा score करने में मदद कर सकता है। इस सब्जेक्ट को बिल्कुल भी अवॉइड करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग अच्छे से मेहनत कीजिए और मैं इसके बारे में आगे आपको बताती हूँ कि Biology के सब्जेक्ट में कौन-कौन से चैप्टर ऐसे हैं जिससे आप अच्छा score कर सकते हैं। देखिए बच्चों, NDA में Biology का जो सिलेबस है, NDA में Biology का जो सिलेबस है उसमें कुल मिला के बच्चों कितने चैप्टर्स दिए हुए हैं? उसमें कुल मिला के दिए हुए हैं 16 चैप्टर्स दिए हुए हैं। ओके, NDA के सिलेबस में कुल मिला के 16 चैप्टर दिए हुए हैं, जिसमें अलग-अलग topics हैं, अलग-अलग चैप्टर्स हैं और उनमें अच्छी-अच्छी इंफॉर्मेशन दी हुई है जो आपको अच्छा score करने में मदद कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं बच्चों, चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे चैप्टर हैं जो आपको अच्छा score करने में मदद करेंगे और कौन-कौन से ऐसे चैप्टर हैं जो जिसमें क्वेश्चंस बहुत कम संख्या में आते हैं। तो चलिए एक एनालिसिस करते हैं Biology subject की। मेरी एनालिसिस के हिसाब से बच्चों, Biology के जो topics हैं, Biology का जो topic है जो आपके सिलेबस में दिया हुआ है, उसमें से कुल मिला के बच्चों, Biology के topics में से कुल मिला के आपके NDA के exam में, आपके NDA के exam में कुल मिला के 10 से 15 सवाल हर साल पूछे जाते हैं। कितना पूछे जाते हैं बच्चों? 10 से 15 सवाल हर साल आपके NDA के exam में पूछे जाते हैं। 10 सवाल जो आपको 40 नंबर दिलाएगा, अगर 10 सवाल आता है तो आपको 40 नंबर दिला सकता है, और अगर 15 सवाल आता है तो आपको 60 नंबर दिला सकता है। 60 नंबर बच्चों, 60 नंबर आपको अच्छा score करने में बहुत मदद करेगा। समझ रहे हैं ना, 60 नंबर। तो Biology को किसी भी हाल में छोड़ के जाने की जरूरत नहीं है, उसको हल्का मत समझिए। यही Biology है बच्चों, यही Biology है जो आपको एक अच्छा score करने में मदद करेगी। तो बिल्कुल तैयार रहिए इसके इंपॉर्टेंट topic के बारे में जानने के लिए, ठीक है। अगर आपने देखा होगा, एनालिसिस की होगी, तो टोटल जो क्वेश्चंस आते हैं, टोटल जो नंबर होता है NDA का जो फुल मार्क्स है वो कितना होता है बच्चों? वो होता है लगभग, फुल मार्क्स होता है 900। आजकल जो कट ऑफ जा रही है बच्चों, कितनी जा रही है? 315 नंबर।
315 नंबर लगभग कट ऑफ जा रही है। इस 315 नंबर में बच्चों 60 नंबर या फिर 40 नंबर बहुत मायने रखता है। ये आपके exam में इक्के की तरह काम करेगा, आपको NDA क्वालिफाई करने में मदद करेगा, जिसके लिए आप बिल्कुल अच्छी तरह प्रिपेयर हो जाइए। जो हम बताने चल रहे हैं उसको ध्यान से देखिए। NDA के सिलेबस में प्यारे बच्चों जो Biology के चैप्टर्स हैं, जो Biology दी हुई है आपको, उसमें टोटल 16 चैप्टर्स हैं। कितने चैप्टर है बच्चों? उसमें टोटल 16 चैप्टर्स हैं। इस बात से सब लोग वाकिफ होंगे कि 16 चैप्टर दिए हुए हैं। ओके, इन 16 चैप्टर्स में से आपके लिए जो इम्पोर्टेंट चैप्टर है, जिससे exam में 2 से 3 सवाल हर साल पूछे जाते हैं, वो चैप्टर्स हैं। पहले आप देख सकते हैं structure of cell. Structure of cell ये आपका पहला ही चैप्टर है। इससे लगभग 5 से 6 सवाल हर साल बनते हैं। दूसरा चैप्टर जो हम इम्पोर्टेंट ले सकते हैं बच्चों, वो है health and diseases. Health and diseases, health and diseases भी ऐसा चैप्टर है बच्चों जिससे 3 से 4 सवाल हर साल exam में आपके पूछे जाते हैं। उसके बाद बच्चों जो आपका तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है आपका balance diet. Balance diet, balance diet से भी आपके सवाल 2 से 3 बनते ही बनते हैं, तो इस चैप्टर को भी आप अवॉइड मत कीजिएगा। जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है बच्चा वो आपके लिए है nervous system, nervous system, respiratory system, skeletal system, reproduction in organism, endocrine system, endocrine system. और भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों। ये सब टॉपिक बच्चों आपके ऐसे हैं, इन चैप्टर्स को आप कह सकते हैं, इन चैप्टर्स में से हमेशा आपके लगभग कितने सवाल बनते हैं, एक से दो, एक से दो क्वेश्चन हमेशा इससे पूछे जाते हैं। ये आपको हमेशा अच्छे मार्क्स दिलाने में मदद करेंगे। कुछ चैप्टर्स ऐसे भी हैं जिससे लगभग एक आध सवाल ही पूछा जाता है, उन चैप्टर्स को हम देख लेते हैं। कुछ चैप्टर्स बच्चा आपका ऐसा है जो आपको एक नंबर तो कम से कम दिलाएगा ही, जैसे हो गया आपका डाइजेस्टिव सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, ह्यूमन जेनेटिक्स हो गया, ह्यूमन जेनेटिक्स, Diversity in the living world, ecology, plant tissue and animal tissue. तो बच्चों ये नीचे वाले चैप्टर्स आपके कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जो हर साल कम से कम आपको इसमें से एक सवाल आ ही जाते हैं, एक सवाल आ ही जाते हैं। मेरी एनालिसिस का पूरा मकसद यही है बच्चों कि आप लोग NDA के exam के लिए Biology को बिल्कुल ही कमज़ोर ना समझें। Biology आपके exam के लिए इक्के का काम कर सकती है, इसको बिल्कुल भी कमज़ोर समझ के मत चलिए। यही वो सब्जेक्ट है जो आपको अच्छा score करने में मदद करेगा। जितने भी चैप्टर्स मैंने आपको बताए हैं, जितने भी चैप्टर्स मैंने आपको बताए हैं, उन चैप्टर्स को अच्छे से तैयार करके जाइए और NDA में अच्छा score कीजिए। ठीक है, ये जो चैप्टर्स मैंने आपको बताया है, structure of cells, health and disease, balance diet, nervous system, respiratory system, skeletal system, reproduction in organism, endocrine system, और ये कुछ नीचे के चैप्टर्स जिसमें एक से जिसमें एक सवाल आते हैं, ऊपर के चैप्टर से लगभग इन, इन सबसे एक से दो और एकदम ऊपर के चैप्टर से चार से पाँच, पाँच से छः सवाल हर साल पूछे जाते हैं, हर साल बच्चों पूछे जाते हैं। आप लोग अपने NDA के exam की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कीजिए, किसी भी सब्जेक्ट को छोड़ के मत जाइए, किसी भी टॉपिक को छोड़ के मत जाइए। आप लोग Biology को हमेशा छोड़ते हैं जिसकी वजह से आपको score करने में, अ, दिक्कत होती है। Biology को अच्छे से पढ़िए, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़िए। इसलिए मैं आपके लिए video लेके आई हूँ ताकि आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ के NDA में अच्छा score कर सकें। तो बच्चों ऑल the best, अच्छे से तैयारी कीजिए, इस बार आप लोग के मार्क्स बहुत अच्छे आने चाहिए। जय हिंद।